मित्रों नमस्कार। Legal awareness programme layman to lawman. मित्रों, इस वाक्य को मैं कभी-कभी विशेष रूप से कहता हूँ। वो आज मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज का वीडियो जन सामान्य के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। मित्रों, अभी हाल ही में 21 मई 2024 को उत्तर प्रदेश मेरठ में एक घटना घटित हुई। और वो घटना क्या थी? घटना ये थी कि स्टेट Bank ऑफ इंडिया में एक लॉकर को जब ऑपरेट करने के लिए उसका जो ऑनर था वो गया, तो उसने देखा कि उसका लॉकर तो खुला हुआ है और उसमें उसके हिसाब से करीब 20 लाख रुपए का जो ज्वेलरी और उसका सामान गायब है। ये समाचार आपने शायद सुना होगा। मित्रों, ये समाचार एक सामान्य समाचार नहीं है। क्यों? क्योंकि एक जन सामान्य जो देश की जनता है उसके पास अपने आभूषण रखने का, अपने इम्पोर्टेंट दस्तावेज रखने का एक जगह है, एक जगह है जहाँ पर वो ये समझते हैं आम लोग कि अगर हम उस स्थान पर, जिसको मैं लॉकर कह रहा हूँ, Bank का लॉकर, अगर हम अपने आभूषण, अपने इम्पोर्टेंट दस्तावेज, डॉक्यूमेंट्स उसमें रख देते हैं तो वहाँ पर पूरी तरह से सुरक्षित है। एक आंकड़ा है, एक डाटा है जिसके अनुसार देश में 60 लाख से अधिक लॉकर इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मतलब 60 लाख परिवार जो है उससे जुड़े हुए हैं। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट बात हो गई। और जनसामान्य में आपके पास भी लॉकर होगा, लेकिन ये लॉकर में हम जब इस भावना से सामान रखते हैं कि हमारे आभूषण, हमारे डॉक्यूमेंट सुरक्षित हैं, तो कितने सुरक्षित हैं हम आज यहाँ पे इस पे चर्चा भी करेंगे और बताएंगे। आम आदमी के लिए ये इम्पोर्टेंट बात है कि उसका जो जिस भावना से उसने वो अपने सुरक्षित रखने के लिए वहाँ पे सामान छोड़ा है वो कितनी सुरक्षित है। देखिए, अब हम सबसे चलते हैं इन सब बातों पर कि जो सुरक्षा जो बात आई, ये सुरक्षा भी दो प्रकार की है। कौन सी सुरक्षा? पहली सुरक्षा तो वो कि साहब कोई छीन झपट ना कर ले, कोई उठा करके ना ले जाए, चोरी डकैती ना हो जाए, उसकी सुरक्षा मतलब सिक्योरिटी के लिए वहाँ पर क्या क्या इंतजाम आते हैं जो घर पे नहीं होते वहाँ पर पूरे इंतजाम होते हैं Bank में। एक तो सुरक्षा ये हो गई, लेकिन दूसरी सुरक्षा भी एक होती है। वो सुरक्षा ये होती है कि अगर किसी की वजह से किसी भी परिस्थिति में लॉकर का रखा हुआ सामान गायब हो जाए तो उसका कंपनसेशन कितना है, उसके पीछे उसकी सुरक्षा क्या है कि अगर वो गायब हो जाए तब क्या है। तो मित्रों, इस ये वाली जो सुरक्षा है सेकंड वाली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में आपको जानकारी उतनी नहीं है जितनी कि अंदर से होनी चाहिए। देखिए, सबसे पहले ये कि लॉकर से सामान नहीं मिले तो पहला पहला क्वेश्चन ये आ रहा है, और गायब हो जाए तो क्या होगा।
ठीक है साहब। और दूसरा, लॉकर के सामान की भरपाई, अगर वो सामान गायब हो गया तो Bank करेगा या नहीं करेगा, और करेगा तो कितनी करेगा, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मित्रों, होता क्या है कि जब भी हम Bank से लॉकर लेने जाते हैं तो Bank और जो कस्टमर है, जो लेने जा रहा है लॉकर को, उसके बीच में एक एग्रीमेंट होता है और उस एग्रीमेंट को क्या कहते हैं, मेमोरेंडम ऑफ लेटिंग इसका नाम है। अब क्या होता है कि जा उन्होंने वो सामने रख देते हैं, यहाँ साइन कीजिए, यहाँ साइन कीजिए, यहाँ साइन कीजिए, आपने साइन कर दिया, उन्होंने लॉकर इशू कर दिया, फॉर्मेलिटीज़ पूरी हो गई, लॉकर। लेकिन उसके अंदर लिखा क्या है, जहाँ आपने साइन किए उसके अंदर लिखा क्या है, ये कभी आपने नहीं पढ़ा। तो देखिए उसके अंदर क्या लिखा है। सबसे पहले उसमें ये लिखा है कि Bank में चोरी या डकैती होने पर, नोट कर लीजिए, चोरी हो जाए, डकैती हो जाए या Bank कर्मचारी द्वारा फर्जी कार्य कर देने से कोई घटना घटित हो जाए तभी Bank जिम्मेदार होगा, या Bank की बिल्डिंग ही गिर जाए, कोलैप्स हो जाए, तभी Bank की जिम्मेदारी होगी। तो क्या होगा साहब, चोरी हो जाए ठीक है, डकैती पड़ गई ठीक है, बिल्डिंग ही गिर गई कोई दिक्कत, तो उसके अंदर का सामान अब हमारा रखा है सुरक्षित रहेगा। जी नहीं, यहीं पर जरा थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। Bank उस एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ है कि अगर ऐसी कोई घटना घटित होती है कि Bank का कोई कर्मचारी गड़बड़ कर देता है, धोखाधड़ी कर देता है, चीटिंग कर देता है और सामान गायब हो जाता है, तो एक निश्चित फार्मूला है। वो फार्मूला ये है कि उस Bank का जो किराया साल भर का एक बार दिया जाता है, जितने रुपए का किराया दिया जाता है उसके 100 गुना धनराशि Bank आपको देगा। तो मतलब क्या हुआ कि अगर एक हज़ार रुपये का किराया है तो एक लाख रुपया मैक्सिमम Bank आपको देगा। उसके अंदर क्या रखा है इससे कोई मतलब नहीं, खाली है कोई मतलब नहीं, कीमती सामान है किस कीमत का है कोई लेना देना नहीं। एक निश्चित फार्मूला हो गया Bank का। ये आपने जो एग्रीमेंट किया है जिसको मेमोरेंडम ऑफ लेटिंग कहते हैं, उसमें ये बात आपने एग्रीमेंट में साइन करी हुई है। तो ये वाली बात आपको जानकारी में होनी चाहिए। तो इसका मतलब ये कि कितना ही कीमती सामान आपने रख दिया, इस उम्मीद पर रखा कि सुरक्षित रह जाएगा, लेकिन अगर सुरक्षित नहीं रहा तो एक लाख, अगर एक हज़ार का किराया है, बड़े शहरों में ज़्यादा होता है, इसके भी दो फार्मूले हैं, छोटे शहरों में 500 से लेके 2000 3000 तक होता है, बड़े शहरों में 3000 से 10000 तक भी होते हैं। लेकिन जितना किराया आप देते हैं साल का, उसका 100 गुना से ज़्यादा Bank की कोई लाइबिलिटी नहीं होगी, वो भी इन तीन चार कंडीशन, चोरी, डकैती, बिल्डिंग का गिर जाना या हेरा फेरी, Bank कर्मचारी की धोखाधड़ी। इसके अलावा अब घटनाएं तो और भी होती हैं, आग लग जाए, भूकंप आ जाए, युद्ध की स्थिति हो, और लॉकर डिस्टर्ब हो जाए, Bank की बिल्डिंग डिस्टर्ब हो जाए, तो Bank की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है। अब देखिए इसमें क्या हुआ कि RBI ने अभी नई गाइडलाइन जारी करी है लॉकर के संबंध में भी, वो भी मैं बता देता हूँ। लॉकर ग्राहक और Bank मैनेजर के बीच में दो चाबियों से ही खुल सकता है। देखिए क्या है सुरक्षा कि दो चाबी होंगी, एक चाबी लगाई जाएगी कस्टमर की और एक Bank मैनेजर की, और दोनों से वो खुल जाएगा। अब होता क्या है देखिए इसके साथ में सावधानियों में अभी आगे बताऊंगा। लॉकर रूम के बाहर सीसीटीवी लगे होंगे जिसमें कि ये पता चलेगा कि ये आदमी ऑपरेट करने आया, अंदर नहीं लगा होगा। लॉकर ऑपरेट होने पर Bank की तरफ से एक मैसेज आएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे कि इतने बजे आपने एक ये Bank का अपना लॉकर को ऑपरेट किया है। अगर किया है तो ठीक है और नहीं किया है तो आप अलर्ट हो जाइए। ये सीसीटीवी जो फुटेज होती है ये छः महीने तक 180 दिन तक रखी जाती है, मतलब छः महीने तक इसको सुरक्षित रखा जाता है। अब इससे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं दूसरा बता दूं कि Bank Locker में किस किस चीज़ को रखा जा सकता है। देखिए क्या होता है कि आपने तो बड़े गुड फेथ में रख दिया, अगर कोई घटना घटित हो गई तब फिर कानून निकल के आ जाता है, फिर पता चलता है कि ये तो हमको पता ही नहीं था कि ऐसा होता है, तो उसकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। ये लिस्ट डिस्प्ले हो रही है, मैं आपको बता देता हूँ। आभूषण और दस्तावेज, मतलब ज्वेलरी रखें और डॉक्यूमेंट्स कौन से, ऋण दस्तावेज, संपत्ति के दस्तावेज, जन्म या विवाह प्रमाण पत्र, बीमा पॉलिसियां, बचत बॉन्ड, अन्य गोपनीय वस्तुएं, ये सब चीज़ें आप इसमें रख सकते हैं और इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें नहीं रख सकते। ये देखिए वो एक लिस्ट दूसरी भी है जो ये भी डिस्प्ले हो रही है। इसमें क्या लिखा है कि कौन-कौन सी चीज़ें रखना विशेष रूप से निषेध है, नहीं रख सकते। कौन सी, नकदी, कैश, Bank Locker में कैश रखना बिल्कुल इलीगल है। मुद्रा मतलब कॉइन्स, हथियार, ड्रग्स, विस्फोटक चीज़, कानूनन प्रतिबंधित चीज़, ऐसी कोई भी चीज़ जो उस पर भी कानून ने रोक लगाई हुई है। ये भी देखिए इंपॉर्टेंट जानकारी आपको हो गई। अब ये है, ये तो हमने इस पर चर्चा कर ली कि Bank की Bank की जिम्मेदारी कितनी है, तो ये बहुत लिमिटेड जिम्मेदारी है। टेन हंड्रेड टाइम्स ऑफ जो रेंट अमाउंट है वही उसकी जिम्मेदारी है। तो हमको क्या-क्या सावधानियाँ लेनी चाहिए, तो सावधानियाँ देखिए, सबसे पहले ये कि जब हम वो चाबी लगाकर Bank मैनेजर चले जाते हैं तो उसके बाद आप उसको खोलें और उसको होता क्या है कि उसकी वो लॉकर गहरा होता है, तो गहराई में रखी हुई सामान को निकालने के लिए आप पहले बाहर का सामान बाहर रख लेते हैं और फिर वो गहराई वाला सामान रख देते हैं। अक्सर ऐसी संभावना रहती है कि वो बाहर निकला हुआ सामान बाहर ही रह, रह जाता है। तो इस सावधानी रखें, पूरी ध्यान से उसको ऑपरेट करें, चलने से पहले चेक कर लें, Bank के मैसेज को पढ़ लें, सामान की एक लिस्ट बना करके भी अपने पास रखें कि कौन-कौन सा सामान आपने लॉकर के अंदर रखा है। याद रखें कि संदिग्ध मामलों में लॉकर की जांच की जा सकती है, लेकिन ये जांच करने से पहले एक लीगल प्रोसेस है, उसको बताना पड़ेगा, उसको बुलाना पड़ेगा और जब पूरा पूरे इंफॉर्मेशन के बाद ही Bank अधिकारी उस लॉकर को खोल सकते हैं। अब एक बात आती है, एक फैसला आया, National Forum है जो NationalConsumerForum है, इसने एक फैसला अभी बहुत ही इम्पोर्टेंट दिया और ये दिया 21 मई 2024 को। ये क्या है फैसला दिया, इस पे भी चर्चा करना बहुत ज़रूरी है मित्रों। हुआ ये कि सेंट्रल Bank ऑफ इंडिया में एक लॉकर था। किसका था लॉकर? अभय कुमार जैन का। तो पहले हम ये समझ लेते हैं मामला कौन सा है। ये मामला है Central Bank of India versus Abhay Kumar Jain, revision petition number 1865 of 2022 और इसमें ऑर्डर आया 20 मई 2024 को। तो सब इसमें क्या फैक्ट्स थे, थोड़ा सा हम ये समझ लें। इसके फैक्ट्स ये थे कि जो उनका लॉकर था वो लॉकर उनको खुला हुआ मिला, टूटा हुआ मिला। उसमें उन्होंने बताया कि एक लाख पिचासी हज़ार सात सौ अस्सी रुपये का उनका सामान गायब मिला, गायब हो गया। और उन्होंने पुलिस में एफआईआर कर दी। एफआईआर के तहत जान, जानकारी हुई तो Bank ने Bank पूरी तरह से डिनाइल मोड में आ गया कि साहब हमारी कोई कमी नहीं है, हाँ ये तो बाहर रह गया होगा, छूट गया होगा, इस तरह की बातें हो गई। नतीजा डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर फोरम में उन्होंने केस डाल दिया। डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर फोरम ने एक लाख सतासी हज़ार सात सौ अस्सी रुपये उनको अवार्ड कर दिए और साथ में इंटरेस्ट वगैरह की भी बात कही। लेकिन Bank ने उसको ना दे करके स्टेट कंज्यूमर फोरम में गया और स्टेट कंज्यूमर फोरम ने भी जो डिस्ट्रिक्ट फोरम का ऑर्डर को का समर्थन किया। उन्होंने कहा बिल्कुल सही है। लिहाजा Bank जो है NationalConsumerForum में पहुंच गया और जब NationalConsumerForum में पहुंचा Bank तो फिर से वही वाली बातें हुई। तो ऑनरेबल NationalConsumerForum का जो ऑर्डर आया अभी 20 मई को, उसमें एक बात उन्होंने कही। उन्होंने कहा कि जो डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर फोरम का ऑर्डर है वो बिल्कुल सही है। और उन्होंने किस ग्राउंड पे दिया, उन्होंने एक लाख जो पिचा सतासी हज़ार सात सौ अस्सी था उसकी जगह पर वो वाला फार्मूला ले आए जो कि इस्टेब्लिश फार्मूला है। वो क्या कि उन्होंने रेंट देखा कि उनका रेंट कितना है और उनका रेंट था एक हज़ार, इस हिसाब से एक लाख रुपए का कंपनसेशन Bank को देने का आदेश दिया। ये तीस दिन के अंदर उनको कंपनसेशन देना होगा। उन्होंने कह दिया अगर तीस दिन के अंदर नहीं देते हैं तो नौ परसेंट ब्याज जो साथ में मिलने था, जबकि जब जिस डेट से डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर फोरम का ऑर्डर हुआ था उस डेट से नौ परसेंट का ब्याज देना था, इंटरेस्ट देना था, उसके अलावा अगर तीस दिन में नहीं देते हैं तो ये बारह परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट भी देना होगा। मित्रों, बड़ा ही इम्पोर्टेंट बात हो गई कि लॉकर तो सब रखते हैं, लेकिन लॉकर संबंधित जानकारियाँ का होना बहुत आवश्यक है। मुझे उम्मीद है कि ये आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपसे निवेदन है कि legalawarenessprogramme को आप आगे बढ़ाएं, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें और उनको अवगत कराएं, जिससे सबका फ़ायदा हो सके। नमस्कार।